Let's do question number 21 of exercise 5D, that is arithmetic progression. Question number 21 is if 2p plus 1, 13 and 5p minus 3 are in AP, ये तीनों नंबर्स AP में है, find the value of p। हमें इस p की वैल्यू निकालनी है, तो कैसे करेंगे? चलिए पहले हम AP में जो दे रखा है वो लिख लेते हैं। टू AP की values that is 2p plus 1 comma 13 comma 5p minus 3, 5p minus 3, और हमें p की वैल्यू निकालनी है। ये AP दे रखी थी। जब भी ऐसा होता है तो हम कैसे, क्या हमें पता है कि ये जो D1 है इन दोनों के बीच का डिफरेंस वो D2 के इक्वल होता है, राइट। तो हम ये लिख देते हैं D1 equals to D2। अब D1 कैसे निकालेंगे? 13 में से 2p plus 1 minus करेंगे, और D2 कैसे निकालेंगे? 5p minus 3 में से 13 माइनस करेंगे। तो ये आ गया 13 में से माइनस किया 2p plus 1। इसी तरीके से D2 के लिए 5p minus 3 में से हमने माइनस किया 13, तो ब्रैकेट्स ओपन कर देते हैं, तो ये आया 13 minus 2p minus 1 equals to 5p minus 3 minus 13। अब 13 और 1 ऑपोजिट साइन है, आपस में सब्ट्रैक्ट हो गए, तो ये आगे 12 minus 2p equals to 5p। अब 13 और 3 सेम साइन है, ऐड हो जाएंगे तो माइनस का 16। अब p की वैल्यूज़ एक साइड, नॉन p values एक साइड, तो 2p अपनी जगह रहा, 5p इधर आ गया तो माइनस का हो गया। इसी तरीके से 16 अपनी जगह रहा, 12 इधर आ गया तो माइनस का हो गया, तो ये कितना आ गया माइनस का 7p, क्योंकि सेम साइन थे आपस में ऐड हो गया, साइन माइनस का लग गया। इसी तरीके से 16 और 12 आपस में ऐड हो गया, साइन माइनस का लग गया, माइनस माइनस कैंसिल हो गए, तो p कितना आ गया 28/7, that is 7 1 7, 7 4 28, तो p की वैल्यू कितनी आ गई 4 is the answer. Let's do question number 22 of exercise 5D, that is arithmetic progression. Question number 22 is if 2p minus 1, 7 and 3p are in AP, find the value of p. हमें p की वैल्यू निकालनी है, तो कैसे करेंगे? हम पहले AP लिख लेते हैं। AP है 2p minus 1, next है 7 and 3p, 7 और 3p AP में है और हमें p की वैल्यू निकालनी है। तो जब भी ऐसा होता है तो हमें पता है हमारा d1 difference of these two values हमारा d2 के इक्वल होता है। हमने लिखा d1 equals to d2। d1 कैसे निकाला? 7 में से आगे वाली टर्म में से पहले वाली टर्म माइनस कर दी, तो 7 माइनस Two p minus one. इसी तरीके से डी टू कैसे निकाला, थ्री पी में से सेवन माइनस कर दिया तो ये आया three p minus seven. Brackets open कर लेते हैं तो ये आया minus two p minus minus plus one equals to three p minus seven. अब देखिए सेवन और वन सेम साइन है तो आपस में ऐड हो गए और साइन बड़े वाले का लग गया, equals to three p minus seven. अब p की वैल्यूज एक साथ, तो टू पी अपनी जगह, three p left hand side आ गया तो माइनस का हो गया। इसी तरीके से माइनस सेवन अपनी जगह था, एट राइट हैंड साइड आ गया तो माइनस का हो गया, तो सेम साइन वाले ऐड हो गए तो माइनस फाइव पी आ गया, minus fifteen, minus minus cancel हो गए तो p की वैल्यू कितनी आ गई fifteen upon five, that is five one ज़ा फाइव, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, तो p की वैल्यू आ गई थ्री इज द आंसर.